Hello guys, welcome to study art, बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों। थंबनेल में आपने देख लिया होगा, हम लोग बात करेंगे चंद्रयान 2 के बारे में। सारी परीक्षाओं के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होगा ये, लेकिन उसके अलावा अगर आप एक इंडियन हैं तो आपके लिए एक प्राउड का मोमेंट है। बीइंग इंडियन, भले आप किसी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो ना कर रहे हो, आपको ज़रूर नॉलेज होनी चाहिए। अगर आपको कुछ भी नहीं है, किसी परीक्षा की तैयारी नहीं कर रहे हो, तो एटलीस्ट आपको अपने बच्चों को बताने के लिए पता होना चाहिए कि क्या चंद्रयान की विशेषताएँ हैं। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं चंद्रयान के लिए, चंद्रयान के बारे में ए टू जेड कुछ भी है, सारी कुछ आपको जानकारी हो जाएगी। और चंद्रयान 1 था उसमें क्या डिफरेंसेस हैं ये भी आपको पता चलेगा। तो आप वीडियो में अंत तक जरूर बने रहें, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। सबसे पहले हम बात करते हैं चंद्रयान 2 के बारे में, ठीक है। तो दोस्तों जो चंद्रयान 2 होगा वो जो है भारत पे, भारत का एक मिशन है चंद्रमा पर उतरने वाला, और ये भारत का पहला मिशन है। तो लोग सोच रहे होंगे कि चंद्रयान 1 क्या था अगर ये पहला है तो। तो दोस्तों जो चंद्रयान 1 था वो चंद्रमा की सरफेस पे उतरा नहीं था, ठीक है। वो चंद्रमा के सरफेस से 100 किलोमीटर दूर उसके चक्कर लगा रहा था, और ये जो है चंद्रमा की सरफेस पे उतरेगा। तो उतरने वाला मिशन ये पहला मिशन होगा। इसमें क्या होगा, एक ऑर्बिटर होगा, ठीक है, जो मतलब चारों तरफ घूमेगा, और एक लैंडर होगा और एक रोवर होगा। लैंडर लैंड करेगा और रोवर जो है वहाँ पे चलेगा। इसके बारे में हम डिटेल में आगे बताएंगे आपको। लॉन्च डेट इसका 15 जुलाई है, और ये मिशन किसका है, इसरो का, ठीक है, इसरो का। ये बताने की ज़रूरत ही नहीं है आपको, स्पेस से रिलेटेड कोई भी मिशन होंगे वो इसरो के ही होंगे। 3.84 लाख किलोमीटर की दूरी तय करने के बाद ये मिशन पहुंचेगा चंद्रमा पे। तो इसके बारे में हम और आगे डिटेल में बताते हैं। देखो तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें जो सबको पता होनी चाहिए वो तो हैं ही, और एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो इसका लॉन्च व्हीकल है, किससे लॉन्च किया गया है इसको, G S L, G S L V mark three, G S L V mark three vehicle से इसको लॉन्च किया गया है। और कहाँ से लॉन्च किया गया है, Satish Dhawan space centre Sriharikota India, ठीक है, सतीश धवन स्पेस सेंटर श्रीहरिकोटा में से इसको लॉन्च किया गया। और इसका जो टोटल वेट होगा वो होगा 3850 किलोग्राम, 3850 किलोग्राम का। और इसकी जो लागत आई है इसको बनने में, पूरे प्रोजेक्ट की जो लागत है वो है 978 करोड़, ठीक है। और ये जो है मिशन इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट हो जाता है क्योंकि ये दुनिया का पहला मिशन होगा जो चंद्रमा के दक्षिणी ध्रुव पे उतरेगा, ठीक है। दो किसी भी ग्रह के उपग्रह के दो ध्रुव होते हैं, उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव। तो ये दक्षिणी ध्रुव पे उतरेगा। दक्षिणी ध्रुव पे आज तक किसी भी जो है देश का उप जो है कोई भी जो मिशन रहा है वो वहाँ पे नहीं पहुँचा है, क्योंकि वहाँ पे एक तो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है और दूसरी चीज़ ये भारत चौथा देश बनेगा ऐसा कारनामा करने वाला, मतलब मिशन भेजने वाला। वैसे तो पहला बनेगा साउथ पोल में भेजने वाला, लेकिन टोटली जो है ये चौथा होगा। अमेरिका और रसिया कई बार कर चुके हैं, चाइना भी कर चुका है, ठीक है। चाइना के बाद भारत जो है चौथा देश बनेगा चंद्रमा पे उतारने वाला मिशन पूरा कर, अगर हो जाएगा तो। दोस्तों अगर हम इस मिशन की बात करें तो इसका जो परसेंटेज है वो काफ़ी कम है, बावन परसेंट सक्सेसफुल इसका सक्सेस जो रेट है वो बावन प्रतिशत ही है। तो देखते हैं इसरो के साथ क्या होता है, वो तो कल पता चलेगा। तो अभी टोटल इसमें क्या होगा कि 3.84 लाख किलोमीटर की दूरी तो तय करेगा, पाँच दिन में वहाँ पे पहुँच जाएगा, ठीक है। फिर बाद में 28 दिन जो है, जो उसका आर्बिटर है वो 28 दिन जो है चक्कर लगाएगा चंद्रमा का। उस चक्कर लगाने के बाद 6 सितंबर को जो है, जो ऑर्बिटर है उससे लैंडर जो है अलग हो जाएगा और धीरे से लैंड करेगा चंद्रमा की सरफेस पे। और कब लैंड करेगा? 6 सितंबर। 6 सितंबर को लैंड करेगा। बावन दिन का पूरा एक जो पूरा प्रोसेस होगा वो बावन दिनों का होगा। तो जो रोवर होगा जब लैंड कर जाएगा तो लैंडर लैंड किया, फिर उसके बाद एक रोवर चलेगा, कि उसके आगे हम डिटेल में चर्चा करेंगे क्या रोवर है। तो बताना चाहूँगा कि जो रोवर है उसकी जो लाइफ होगी वो चौदह दिन तक होगी। वो चौदह दिन तक दोस्तों इसलिए होगी क्योंकि चौदह दिन मतलब पृथ्वी के दिन है, अगर चंद्रमा का दिन मानो तो एक दिन होगी, क्योंकि चंद्रमा में जो है चौदह अपने आप पृथ्वी के दिनों के बराबर चौदह दिनों का एक दिन होता है, ठीक है। क्योंकि जो अपनी पृथ्वी चंद्रमा है वो अपनी एक्सेस पे जो घूमता है तो वो किसमें 29.5 पृथ्वी के हिसाब से देखो तो 29.5 डेज़ के हिसाब से वो घूम पाता है, ठीक है, 29.5 अर्थ डेज़। तो उस प्रोसेस में क्या है कि जब वो पृथ्वी का चक्कर भी लगाता है तो वो 29.5 डेज़ के करीब चक्कर भी लगा पाता है। इसीलिए जो है सूर्य का एक प्रकाश एक हिस्से पे जो है हमेशा उसका पड़ता रहता है, तो जो पूरा दिन होता है वो एक पृथ्वी के चौदह दशमलव पाँच दिनों के बराबर उसका एक दिन होता है, मतलब चौदह दशमलव पाँच दिनों तक वहाँ पे सूर्य का प्रकाश रहेगा। तो रोवर हमारा क्या है, जब उतर जाएगा तो वहाँ पे जब चलने लगेगा तो रोवर को जो पावर मिलेगी वो सोलर पावर मिलेगी, ठीक है। तो चौदह दिनों के बाद तो रात हो जाएगी, तो सोलर पावर भी मिलना उसको बंद हो जाएगा, और टेम्परेचर वहाँ पे जो साउथ पोल पर रहेगा वो minus one eighty degree centigrade के आसपास रहेगा। तो इसरो ने माना है कि चौदह दिनों के बाद लैंडर और रोवर दोनों ख़त्म हो जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर चौदह दिनों के बाद फिर चौदह दिन तक रात रहेगी और फिर उसके बाद सन निकलेगा, तो इसरो ने बोला है अगर वो फिर से रोवर लैंडर स्टार्ट हो जाते हैं तो ये इसरो के लिए बोनस होगा, अदरवाइज़ इसकी लाइफ चौदह दिन ही बताई गई है।
तो वहाँ पे जाके वो जो सरफेस है उसकी सतह के बारे में अध्ययन करेगा और बहुत सारी चीज़ों का पता लगाएगा, उसके बारे में हम आगे चर्चा करते हैं। तो मैंने बताया इसमें तीन भाग होंगे इसके, ऑर्बिटर, लैंडर, रोवर। ऑर्बिटर क्या होगा, चक्कर लगाएगा, ठीक है। लैंडर क्या होगा, लैंड कराने में मदद करेगा रोवर की, और रोवर जो है चलेगा वहाँ पे। लैंडर और रोवर की जो लाइफ है वो चौदह दिनों तक है, लेकिन जो ऑर्बिटर की लाइफ है वो किस, उसकी एक साल तक है। वो एक साल तक चक्कर लगाता रहेगा और वहाँ से इमेजेस, पिक्चर्स भेजता रहेगा यहाँ पे नीचे, ठीक है। तो जो आपका चंद्रयान वन था उसमें सिर्फ ऑर्बिटर था, ठीक है, लैंडर और रोवर नहीं थे। दोस्तों जो ये मिशन है, अगर इसके थोड़े इतिहास के बारे में हम बात करें तो 2007-8 के करीब ही इसका जो है हस्ताक्षर हो गए थे इसमें और उस पर काम चालू हो गया था। रशियन जो स्पेस एजेंसी है उसके साथ काम करने की मतलब के साथ हस्ताक्षर हुए थे और उसमें काम भी हो गया था काफ़ी। लेकिन 2013 में रस जो लैंडर था वो रशियन स्पेस एजेंसी बना रही थी, तो मंगल ग्रह पे एक रशिया का स्पेस क्राफ्ट गया था, वो फेल हो गया था। उसके बाद काफ़ी चीज़ें हुई, ठीक है। तो फिर रशिया की जो स्पेस एजेंसी थी इससे अलग भी हो गई बाद में, फिर बाद में जो है इसरो ने अकेले इसको फिर बनाया। तो वो रही थोड़ा सा इतिहास के बारे में इसकी। ऑर्बिटर क्या करेगा, ऑर्बिटर दोस्तों एक बॉक्स के आकार का है, ठीक है। इसका जो टोटल वेट होगा वो two three seven nine kilogram का होगा। इसमें सोलर अरेज होंगी, एक हज़ार किलो, एक हज़ार वाट की जो है इसमें पावर जनरेट होगी सौर ऊर्जा के थ्रू, और एक साल तक जो है वो चक्कर लगाता रहेगा। इसकी लाइफ जो है एक साल बताई गई है। इसमें टेरेन मैपिंग कैमरा होगा, स्पेक्ट्रोमीटर होगा, ठीक है, सिंथेटिक अपर्चर रडार होगा, ठीक है, इंफ्रारेड स्पेक्ट्रोमीटर होगा जो कि नासा ने दिया है इसमें, और भी बहुत सारी चीज़ें होंगी इसमें ऑर्बिटर में, ठीक है। वहाँ से पिक्चर्स भेजेगा यहाँ पे। लैंडर क्या करेगा, लैंडर का नाम है विक्रम। ये परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। लैंडर का नाम है विक्रम, वजन है उसका इकहत्तर किलो, ठीक है, पावर 650 वाट का पावर है उसका, सोलर पावर रहेगा, लाइफ होगी इसकी चौदह दिन, ओके। तो ये हुआ लैंडर। लैंडर का नाम विक्रम। विक्रम किसके नाम पे? विक्रम साराभाई, जो हमारे अंतरिक्ष विज्ञानी थे विक्रम साराभाई, उनके नाम पे इसका नाम विक्रम रखा गया है, ठीक है। नेक्स्ट हम बात करते हैं रोवर की। लैंडर जो है रोवर को उतार देगा। ये इसमें छः पहिए होंगे, ठीक है, सिक्स व्हील्ड व्हीकल है एक रोवर। वजन इसका सत्ताईस किलो होगा, पचास वाट की इसमें सोलर पावर होगी। इसकी लाइफ भी चौदह दिनों तक ही रहेगी, जो मैंने आपको बता दिया, क्योंकि चौदह दिन के बाद वहाँ पे सन एनर्जी नहीं मिलेगी उसको, ठीक है, तो वो डिस्ट्रॉय हो जाएगा ऑटोमेटिक। अगर उसके बाद चल जाता है तो that will be very good for ISRO and for all. लेकिन अभी जो ये रोवर है वो पच पाँच सौ मीटर की दूरी तय कर पाएगा एक सेंटीमीटर पर सेकंड के हिसाब से, ठीक है। इसमें कैमरा है, ठीक है, अल्फा प्रोटॉन एक्सरे स्पेक्ट्रोमीटर भी है।
तो ये थी रोवर की जानकारी। अब हम बात करते हैं चंद्रयान, एक जिस्ट देख लेते हैं दोनों, और चंद्रयान वन और चंद्रयान टू में थोड़ा सा कंपेयर कर लेते हैं। तो आपको देखो पता चलेगा कि लॉन्च चंद्रयान कब हुआ था, वन 2008 में, और ये हो रहा है 2019 में। लॉन्च व्हीकल जो चंद्रयान वन पे यूज किया गया था वो किया गया था P S L V C eleven, ठीक है, जो कि हल्के जो है सैटेलाइट होते हैं उनको ले जा सकता था। और G S L V mark three जो है भारी सैटेलाइट को ले जा सकता है, क्योंकि देखो आप वजन, वजन जो है चंद्रयान वन का 1380 किलो था, इसका 3850 किलो है। वो सिर्फ ऑर्बिटर था उसमें, वो केवल चक्कर लगा रहा था। एक साल तक उसका जो लाइफ था, लेकिन चार महीने पहले ही ख़त्म हो गया था। लेकिन उसने पता लगाया था कि वहाँ पे चंद्रमा में पानी हो सकता है। उस जो प्रोजेक्ट की कॉस्ट थी वो 540 करोड़ थी, इसकी 978 करोड़ है, लगभग दो गुना, ठीक है। ऑर्बिटर, अब इसमें उसमें तो केवल ऑर्बिटर था, और इसमें क्या है, ऑर्बिटर है जिसकी जो है आयु है एक साल मैंने पहले बता दिया, और लैंडर और रोवर भी हैं इसमें, जिसकी आयु जो है चौदह अर्थ डेज है। अर्थ डेज मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया कि अर्थ डेज क्या आते हैं, चौदह earth days equal to one lunar day, ठीक है, मतलब चंद्रमा का एक दिन, चंद्रमास जिसको बोलते हैं। तो ये था आपका, इसमें बहुत सारे क्वेश्चन बन सकते हैं, वो क्वेश्चन मैंने नहीं बनाए हैं, अगर आप लोग कमेंट करें तो उसमें इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो बन सकते हैं वो क्वेश्चन का वीडियो मैं आपके लिए ले आऊँगा। Thanks for watching, have awesome day, bye bye.